जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं RK Shastri jyotish classes YouTube channel पर आप सबका स्वागत करता हूं। और सबसे पहले आप सभी को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माँ लक्ष्मी जी की कृपा आप सब पर बनी रहें। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे महालक्ष्मी के दिन दीपावली पर्व पर महालक्ष्मी की पूजा के बारे में। इस दिन किस प्रकार से हम पूजा करें, क्या-क्या करें और किस मंत्र का उच्चारण करें, कौन सा पाठ करें जिससे कि माँ लक्ष्मी जी की कृपा हम सब पर बनी रहें, आप सब पर बनी रहें। तो दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने दीपावली पर जो है शुभ मुहूर्त के बारे में आप सबको बताया है और इस बार बता रहा हूँ दीपावली पर महालक्ष्मी जी की पूजा। तो दोस्तों, सबसे पहले हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अवश्य कर लें। साथ ही इसकी संपूर्ण जानकारी के लिए लास्ट तक देखें। दोस्तों, दीपावली के दिन महालक्ष्मी जी की पूजा से पूर्व शुभ मुहूर्त में जो मैंने पहले बता ही दिया है, स्नान आदि करके शुद्ध और साफ वस्त्र धारण करके ही महालक्ष्मी जी की पूजा करें। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ पूजा सामग्री के बारे में। आप क्या-क्या लेकर के रखें अपने पास में। नारियल, मोली, सुपारी, अबीर गुलाल, सरसों, सतावर, लौंग, इलायची, जनेऊ, सिंदूर, अगरबत्ती, रुई, माचिस, कपूर, चंदन केसर, शहद की शीशी, इत्र शीशी, गुड़, पंचमेवा, मिश्री और कमलगट्टे जो आपने पहले से लाए हैं, चावल मंडल बनाने के लिए, गेहूं, मूंग, लाल कपड़ा, सफ़ेद कपड़ा, तांबा का लोटा या चांदी का लोटा है तो सबसे बढ़िया है, घी देसी दीपक करने के लिए, तेल का भी दीपक होता है तो तेल भी रख लें, साबुत हल्दी की गांठें भगवती के चढ़ा करके बाद में आप गले में डालेंगे, धनिया साबुत ये भी रखें, कोडी और गोमती चक्र अगर लेके आए हो तो बहुत बढ़िया है। लक्ष्मी जी का पान आप लाए हैं, लक्ष्मी जी और गणेश जी की मूर्ति भी अगर लाए हैं तो वहाँ रखें। कलम, दवात, बही, रजिस्टर ये भी लेकर के आए हैं तो वहाँ पर रखें। और <clears throat> मिट्टी के दीपक, एक तो दीपक तेल का, एक घी का जलेगा, उसके लिए बड़ा दीपक लें दो, और छोटे-छोटे दीपक भी पास में रख लें, कम से कम इक्यावन दीपक रखें। दोना गड्डी, चपड़ा सटेली, खीले वगैरह रखें। पान, कोरा पान जो आता है और डं-, डंठल वाला, पुष्पमाला, गुलाब के पुष्प, कमल पुष्प मिल जाए तो सबसे बढ़िया है, महालक्ष्मी जी को बहुत ही प्रिय हैं। गन्ने, सिंघाड़ा, सीताफल, अनार, मिठाई, अशोक के पत्ते या आम के पत्ते, दोब, दूध, दही, गंगा जल, ये सब बाजार से पहले से ला करके रखें। और घर से चौकी, थाली, प्लेट, कटोरी, लोटा, जल का पात्र, ये सब अपने पास में सब सामग्री एकत्रित कर लें। और सबसे पहले थाली में पूजा की सामग्री सारी इकट्ठी जमा लें। दोने दोने के अंदर या मिट्टी के दिए हैं आप लाए हैं, उसमें आप सारी सामग्री जमा लें। थाली के बीच में स्वस्तिक का चिन्ह बनाएं और अगर षोडश मातृका और नवग्रह की पूजा भी करना अति आवश्यक होता है इसमें, तो षोडश मातृका और नवग्रह की अलग से चौकियाँ लगा रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो स्वस्तिक के पास में ही सोलह बिंदियाँ षोडश मातृका की और नौ बिंदियाँ नवग्रह की लगा दें। सुपाली के मोली लपेट करके गणेश जी बना लें और वो जो है आपने साथिया यानी स्वस्तिक बनाया है थाली के अंदर, उसमें स्थापित कर लें। देसी गाय का घी मिल जाए तो बहुत बढ़िया है उसका, और मीठे तेल का दीपक जला दें। माँ लक्ष्मी जी के पाटे के सीधे यानी सीधे हाथ की तरफ घी का और उल्टे हाथ की तरफ तेल का दीपक लगावें। लकड़ी की चौकी के ऊपर लाल वस्त्र बिछा करके और उसके ऊपर चावल से अष्टदल बना करके उस पर चांदी या तांबे का लोटा रखें। उसमें साफ शुद्ध जल भरें, उसमें गंगा जल, चंदन, कुमकुम, थोड़ा सा हल्दी, दुर्वा, सर्वोषधि और सुपारी और सिक्का भी इसमें डाल दें। उसके ऊपर दोने में चावल या मूंग डाल करके पूर्ण पात्र रखें और उसके ऊपर नारियल मोली बांध करके रखें। लक्ष्मी जी की फोटो या तस्वीर जो भी आप लाए हैं वो खड़ी नहीं लाएं। घर में हमेशा लक्ष्मी जी की बैठी हुई तस्वीर होनी चाहिए। और लक्ष्मी जी का पाना दीवार के लगा दें। लक्ष्मी जी और गणेश जी की मूर्ति लाए हैं तो उनको चौकी पर विराजमान करें। चांदी का सिक्का अगर लेके आए हैं तो उनको भी रखें। सबसे पहले गणेश जी का स्मरण करें और शुद्ध शांत प्रसन्न चित्त से पूजा प्रारंभ करें। सबसे पहले हाथ में जल, गंध, अक्षत और पुष्प, सिक्का लेकर के संकल्प करें। उसमें उस दिन का तिथि, वार आदि बोल करके और महालक्ष्मी जी से प्रार्थना करें कि हे महालक्ष्मी जी, आपकी कृपा प्राप्त करने के लिए, घर में धन धान्य की प्राप्ति के लिए, सारा परिवार सुख समृद्धि के लिए ये सब परिवार हम जो है गणेश, महालक्ष्मी, महासरस्वती जी की पूजा करने जा रहे हैं। ऐसा संकल्प करने के बाद में पूजा की थाली के पास में ही जल के लोटे में पूजा करें, उसमें गंगा जल भी डालें। उसके बाद में श्री गणेश जी की पूजा करें। गणेश जी की पूजा के बाद में अपनी कुलदेवी माता का ध्यान करते हुए षोडश मातृका और नवग्रह का भी जो थाली में आपने बनाया है, संक्षिप्त के अंदर आप पूजा कर रहे हैं तो थाली में बना लें, या फिर षोडश मातृका और नवग्रह की चौकियां अगर आपने लगाई है तो वहाँ पर पूजा करें। वहाँ पूजा करने के बाद में नवग्रह और षोडश मातृका की पूजा के बाद चौकी पर जो है श्री गणेश जी और महालक्ष्मी जी की पूजा, साथ में विष्णु भगवान की मूर्ति भी या तस्वीर भी आप रखें महालक्ष्मी जी के साथ में तो सबसे बढ़िया है और रखना भी चाहिए। उनकी पूजा करें। चांदी के सिक्के या श्री यंत्र आदि आप लाए हैं उसको पंचामृत से धो करके जल से धोवें। मूली, कुमकुम, चावल, पुष्प, माला लक्ष्मी जी को आप पहनाएं। कमल पुष्प हो तो लक्ष्मी जी को पहन चढ़ावें, महालक्ष्मी जी को बहुत ही प्रिय हैं। साथ में ही कमल गट्टे, साबुत धनिया, साबुत हल्दी की गांठें, गोमती चक्र आदि चढ़ावें। सिंघाड़े, चपड़ा, सटेली, गन्ना और सीताफल भी जो है माता को अर्पण करें। महालक्ष्मी जी को बहुत ही प्रिय हैं। नैवेद्य में खीरान या मिठाई, पंचमेवा का भोग लगावें और फल चढ़ावें। लौंग, इलायची, पान का बीड़ा माता की मुख शुद्धि के लिए चढ़ावें। फिर दक्षिणा चढ़ावें। घर में सोने चांदी के सिक्के, बर्तन आदि माता की पूजा में रखना चाहिए, उनका भी पूजन करें। पेन, स्याही की दवात, बही खाता और प्रतिष्ठान में काम आने वाले जो भी औजार हैं, मशीनरी है, उपकरण है, उनका भी पूजा करें। और उसके बाद तिजोरी में कुबेर जी की पूजा करें। तिजोरी में कमल गट्टे, हल्दी की गांठें, साबुत धनिया, सुपारी, सर्वोषधि और दक्षिणा आदि रखें। पूजन में ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन या एक सौ आठ दीपक जलावें और दीपा दीपों की पूजा करें। पूजा के बाद महालक्ष्मी जी की आरती करें और इसके बाद में श्री सूक्त का पाठ, कनकधारा स्तोत्र का पाठ करें। ये महालक्ष्मी जी को बहुत ही प्रिय हैं। साथ में ही गोपाल सहस्त्र नाम का भी पाठ करें। इससे निश्चित रूप से आपके घर में महालक्ष्मी जी की कृपा होगी और उसे धन धान्य की समृद्धि होगी। महालक्ष्मी जी की कृपा आप सब पर बनी रहे। महालक्ष्मी जी का यह मंत्र अगर आप कनकधारा स्तोत्र, श्री सूक्त के पाठ आप रात भर करें या कुछ देर के भी करें, ग्यारह इक्कीस पाठ करें, बहुत अच्छा है। नहीं तो ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद श्रीं ह्रीं श्रीं ओम महालक्ष्मी नमः, इस मंत्र का आप जाप करें।
दोस्तों, ये थी महालक्ष्मी जी की पूजा की संक्षिप्त विधि। तो यह वीडियो आपको कैसे लगा कमेंट बॉक्स में जाकर के कमेंट करके अवश्य बतावें। साथ ही लाइक और शेयर करना नहीं भूलें। पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ में और अगली अच्छी जानकारी के साथ में। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा, जय महालक्ष्मी।